हेलो दोस्तों, मैं हूं प्राइस, आप सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो दोस्तों आप सभी के सामने फिर से हाजिर हूं लेकर यहाँ पे bitcoin की सारी की सारी ताज़ा अपडेट। आज भी दोस्तों हम लोग करेंगे टेक्निकल एनालिसिस को, साथ ही यहाँ पे देखने वाले ढेर सारे crypto न्यूज़ को जो कि आप लोगों के यहाँ पे काम की हो सकती है। तो वीडियो को शुरू से एक पूरा जरूर देखेगा। बाकी दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबको रिमाइंड कराना चाहूँगा कि दोस्तों अगर अभी तक आपने टेक्निकल एनालिसिस के कोर्स में एनरोल नहीं करा या फिर आप यहाँ पे सिग्नल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसके अधिक जानकारी आप डायरेक्टली मुझसे ले सकते हैं मेरी email I D pixel snapshot at the Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरी Telegram I D at the rate CryptoVel के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। तो फाइनली दोस्तों मैं आ चुका हूँ bitcoin के चार्ट के ऊपर। ये है दोस्तों bitcoin bitmex का चार्ट एंड अभी तक जो सिनेरियो है वो ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं हुए bitcoin के अंदर, जहाँ पे कि हम देख सकते हैं कि स्टिल जो येलो लाइन है वो थोड़ा सा bitcoin को सपोर्ट कर रही है, लेकिन ये जो पूरा की पूरा एक एरिया है जिसमें हमने एक बॉक्स को लगाया था जो लगभग लगभग हमारा 34,500 के आसपास है, ये स्टिल bitcoin को यहाँ पर रिजेक्शन पर रिजेक्शन दिए जा रहा है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि bitcoin इसके ऊपर आए। अगर मार्केट इसके ऊपर आता है, ट्रेड होता है, तो चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे कि मार्केट वापस से यहाँ पे लगभग 38,000 और नेक्स्ट टारगेट 42,000 को हिट कर सकता है या फिर इससे और ज़्यादा ऊपर भी यहाँ पे जा सकता है। लेकिन अगर मार्केट स्टिल यहाँ पे कंटिन्यूसली रिजेक्ट होता रहेगा तो वापस से जो प्राइसेस है वो नीचे की तरफ गिरेंगे एंड कहीं ना कहीं हम ये फिर कह सकते हैं कि अगर हम इस लाइन को फिर अभी कुछ टाइम के लिए ऑफ कर दें तो आप ये चीज़ देखेंगे कि अगर हम यहाँ पे इस रे को ऑन करें तो करंटली हमें फिर ये चीज़ देखने को मिलेगी कि प्राइसेस स्टिल अभी भी यहाँ पे एक triangle के अंदर है, यानी कि डिसेंडिंग triangle के अंदर, और ये डिसेंडिंग triangle कहीं ना कहीं हमें 2019 वाला जो डिसेंडिंग triangle था उसकी याद यहाँ पे दिला सकता है। हालांकि इसमें मे भी शायद एक दो दिन का टाइम और लग सकता है, लेकिन अभी भी जो प्राइसेस है वो ऊपर की तरफ क्लाइंब नहीं कर पाई, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर bitcoin को यहाँ पे बुलिश होना है। एंड bitcoin का क्योंकि यहाँ पे मंथली क्लोजिंग हो चुका है, आज फर्स्ट फरवरी है, तो यहाँ पर हम अगर इसकी मंथली क्लोजिंग को देखने की कोशिश करें तो मंथली क्लोजिंग कहीं ना कहीं हमें थोड़ी सी बियरिश तरीके की देखने को मिली है। अगर आप देखते हैं तो जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था कि इस तरीके की जब भी कैंडल्स फॉर्म हुई है कहीं ना कहीं मार्केट के अंदर एक बियरिश मूव आया है। हालांकि अभी ये महीना स्टार्ट हुआ है तो पॉसिबिलिटी कि मार्केट थोड़ा सा जंप ऑफ कर ले इधर, और अगर फिर उसको बियरिश होना है तो फिर बियरिश हो सकता है। बट कहीं ना कहीं मार्केट में ये इस तरीके के जो चीज़ें हैं जो हमें पिन पॉइंट्स तरीके के जो कैंडल्स बनते हुए मिलते हैं, ये कहीं ना कहीं मार्केट को थोड़ा नीचे की तरफ पुश कर सकते हैं। तो आप लोग दोनों तरफ के लिए तैयार रहना, ज़्यादा बेटर यहाँ पे सिचुएशन वो रहेगी। एंड वीकली क्लोजिंग भी हुई है तो वीकली क्लोजिंग में देखा जाए तो लगभग थोड़ा सा इनडिसीजन है मार्केट के अंदर। जैसे कि हम थोड़ा देखते हैं कि अगर यहाँ से कोई रिवर्सल आ पाता है या फिर जो मार्केट है वो यहीं की पे फ्लक्चुएट करता है। बट इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि अगर आप इसको फोर आवर में देख रहे हैं तो स्टिल अभी भी हम लोग यहाँ पे कहीं ना कहीं डिसेंडिंग triangle के अंदर ही है, या हम कह सकते हैं उसके आसपास है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि thirty four thousand 500 से 600 का जो रेंज है वो ब्रेक करे और देन फिर मार्केट ऊपर की तरफ जाए, या फिर मार्केट अगर यहाँ पे रिजेक्ट होता है तो फिर मार्केट के लिए नीचे 23,000 24,000 तक का मार्क यहाँ पे रहने वाला है। बाकी इस पूरे के पूरे जहाँ जब तक BITCOIN साइडवेज में आपके लिए तो एक अल्ट सीजन है, अल्ट्स अच्छे अच्छे अल्ट ढूंढिए और उसमें ट्रेड यहाँ पे आराम से करिए। बाकी अगर यहाँ पे बात करते हैं हम लोग ईएमए रिबन के बारे में, तो ईएमए रिबन अभी स्टिल यहाँ पे सपोर्ट दे रहा है, जिस तरीके से लास्ट टाइम यहाँ दिया था, थोड़ा सा ब्रेक हुआ था लेकिन स्टिल अभी भी इसके ऊपर है। तो अगर ईएमए रिबन के भी ये चीज़ वापस नीचे आती है देन फिर ये आ, कह सकते हैं कि हाँ मार्केट थोड़ा बियरिश रहेगा, लेकिन अगर यहाँ पे होल्ड कर लेता है मार्केट तो मार्केट के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे कि मार्केट अप तरफ ही जाने वाला है। इंडिकेटर्स की बात करें तो मैकडी थोड़ा सा अभी बियरिश ही दिख रहा है, फोर आवर में आरएसआई भी अभी फोर्टी सॉरी सिक्सटी के नीचे है, तो हमारे लिए तो थोड़ा सा बेरिशनेस बनती है। वन डे के हिसाब से अगर बात करते हैं हम लोग ईएमए रिबन के हिसाब से, तो वन डे की ईएमए रिबन स्टिल अभी सपोर्ट दे रही है एंड यहाँ पे जो मैकडी है वो थोड़ा क्रॉस करने की कोशिश कर रहा है बट अभी तक हुआ नहीं है। तो अगर एक ग्रीन क्रॉस मिल जाता है इस तरीके का तो ज़्यादा बेटर होगा, फिर ये थोड़ा कंफर्मेशन हो जाएगा कि मार्केट कहीं ना कहीं शॉर्ट टर्म में मिड टर्म में फिर ऊपर की तरफ यहाँ पे जा सकता है। वहीं पर बात करते हैं हम लोग आरएसआई के बारे में, तो आरएसआई लगभग फोर्टी के आसपास ट्रेड हो रही है। लास्ट टाइम भी इस एरिया के बाद ट्रेड होने के बाद हमें थोड़ा मार्केट में अच्छा मोमेंटम मिला था। तो लेट्स सी कि अगर पहले प्राइस नीचे ना जाए, क्योंकि अगर ये वाला एरिया इसको फॉलोअप कर रहा होगा तो प्राइस पहले नीचे शूट करेंगे, फिर बाद में अपनी रिकवरी लेना स्टार्ट करेंगे। तो थोड़ा सा हमें शायद और दिन का टाइम लग सकता है BITCOIN के लिए स्पेशली कि इसके अंदर कोई खास मोमेंटम आए और हमें पता पड़े कि जो मार्केट है वो किस डायरेक्शन को यहाँ पे फॉलो करने वाला है। वहीं पर अगर बात करते हैं सीएमई फ्यूचर के चार्ट के बारे में, इसको भी हम लोग फोर आवर में देखते हैं, तो फिलहाल में इसके अंदर तो कोई खास गैप देखने को नहीं मिल रही है एंड ऑलमोस्ट जो छोटी मोटी गैप्स हैं वो अंदर फिल यहाँ पे हो जाती हैं। तो इसके लिए भी थोड़ा सा वेट करते हैं, देखते हैं इसमें अगर कोई नई गैप बनती है इस वीकेंड के बाद में। यहाँ पे अगर बात करें डोमिनेंस के बारे में, तो डोमिनेंस ने इस लाइन को ब्रेक कर दिया है। अभी फिलहाल में डोमिनेंस इसको टेस्ट कर रही है। अगर डोमिनेंस आपकी 63.70 के ऊपर नहीं ट्रेड कर पाती है तो डोमिनेंस फॉल करके नीचे आ जाएगी 61 तक, और यहाँ पे आपको और ज़्यादा अल्ट्स के अंदर पैसा आता हुआ मिलेगा एंड अल्ट्स के अंदर पंपिंग होते हुए मिलने वाली है। तो इसका थोड़ा ध्यान दे सकते हैं एंड हो सकता है कि डोमिनेंस थोड़ी ऊपर भी आ जाए, लगभग 64.40 के आसपास तक भी आ सकती है, तो यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं है, बट यहाँ से अगर रिजेक्शन मिलता है तो वो अल्ट के लिए ज़्यादा बेटर यहाँ पे होने वाला है। वहीं पर अगर अल्ट की डोमिनेंस की बात करें तो कहीं ना कहीं अल्ट की डोमिनेंस ऊपर ही ट्रेड हो रही है, इस वाली लाइन की जो हमने पहले भी लगाई थी, तो ये एक थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग सिम्टम है मार्केट का। और अगर आप थोड़ा सा टेक्निकली देखना चाहो तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको एक असेंडिंग triangle का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है, और अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो आप ये चीज़ मान के चल सकते हो इस पूरी रेंज का कि कहीं ना कहीं जो मार्केट है वो आपको टेन परसेंट के आसपास की डोमिनेंस अल्ट कॉइन की यहाँ पे शो कर सकता है। बस ये कि इसका इंपॉर्टेंट है कि eight point eight point ninety को ब्रेक करे, वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट यहाँ पे रहने वाला है।
नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो ये है दोस्तों इथेरियम। एंड जैसे हमने पहले भी बात करी थी कि अगर ये लेवल ब्रेकआउट हो पाता है तो ज़्यादा चांसेस हैं। एंड हमने जिस लाइन की बात करी थी कि प्राइसेस करीबन वन टू नाइन्टी के आसपास आ जाएंगे तो वहाँ पे अभी फिलहाल में ट्रेड हो रहे हैं। लेकिन अब यहाँ पे थोड़ी सी चीज़ें और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट हो रही हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं अगर हम इसको एक असेंडिंग triangle के फॉर्म में भी देखें तो यहाँ से प्राइस के में वापस से अप मोमेंटम आना चाहिए, और अगर ये अप मोमेंटम नहीं आता तो प्राइस सीधे नीचे शूट करना स्टार्ट करते हैं या फिर ब्रेक करते हैं, तो ये जो राइजिंग वेज हम लोगों ने पहले से ड्रॉ करा था कहीं ना कहीं ये वैलिड हो जाएगा और मार्केट को ये फिर नीचे 900 के रेंज तक ला सकता है। अभी ब्रेकआउट नहीं हुआ तो अभी टेंशन वाली बात नहीं है, लेकिन जब भी होता है तो आपको थोड़ा सा एक बड़ा मोमेंटम देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। इंडिकेटर के हिसाब से देखें तो फोर आवर में मैकडी थोड़ा सा बियरिश है, और अगर आप देखेंगे तो एक सिमेट्रिकल triangle ही टाइप का बन रहा है जिसका ब्रेकआउट बहुत जल्द यहाँ पे आ सकता है। आरएसआई की बात करें तो आरएसआई अभी यहाँ पर अगर सपोर्ट बना लेता है 45 के आसपास तो बेटर है, बट कहीं ना कहीं अगर आप इस लाइन को भी जोड़ने की कोशिश करते हैं तो आपको वही सिमिलर एक सिमेट्रिकल triangle का थोड़ा सा फॉर्मेशन यहाँ पे बनता हुआ दिखेगा, और मे पॉसिबिलिटी कि हमें जल्दी एक ब्रेकआउट यहाँ पे देखने को मिले जो कि इस मंथ के मिड से पहले पहले पॉसिबल सिनेरियो में कि हो जाएगा या फिर इसी हफ्ते के अंदर हो सकता है। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों लाइट कॉइन, जिसने पूरी कोशिश करी वापस से ब्रेक करने की, बट वापस से ये येलो लाइन ब्रेक नहीं हो पाई है। हालांकि टेस्ट बहुत बार हो रही है, कोशिश करी जा रही है कि इसको ब्रेक कर दिया जाए, बट अभी फिर से एक बार अनसक्सेसफुल यहाँ पे मैटर रहा है। अब लास्ट टाइम जो हमारा लेवल था वो थोड़ा सा आप चाहो तो उसको नीचे की तरफ ले सकते हो लगभग इस एरिया के आसपास। तो अब यहाँ पे जो मेजर एरिया हो जाता है वो है 146 का, इसको ब्रेक करना इंपॉर्टेंट है, और अगर डाउनवर्ड जाना है तो 120 डॉलर के एरिया को। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो ये है दोस्तों चेन लिंक, जो कि ऑलरेडी यहाँ पे बाहर की तरफ आ गया है। अगर आप इससे देखते हो तो यहाँ पे जो रिजेक्शंस मिल रहे हैं, और अभी एक लास्ट बस हमारे पास जो एक लेवल बचा हुआ है वो है यहाँ पे 21.8 डॉलर का। अगर यहाँ पे भी मार्केट सस्टेन नहीं कर पाता, यहाँ से भी मार्केट इसको इस तरह बाउंस नहीं मिल पाता है, तो कहीं ना कहीं मार्केट अपना बॉटम कह सकते हैं कि ये वाला जो एक राइजिंग वेज का चैनल है इसको कहीं ना कहीं ब्रेक कराए, और ये ब्रेकआउट इसको फिर नीचे की तरफ थोड़ा ढकेल सकता है, क्योंकि अगर BITCOIN गिरा तो सारे कॉइन को लेके गिरेगा, अकेला नहीं जाएगा। तो आप सारे कॉइन के अंदर फिर शॉर्ट रेट खोल सकते हो, बट यहाँ पे वेट करते हैं थोड़ा सा, अगर ये लेवल होल्ड कर पाए तो ज़्यादा वेल एंड गुड है, नहीं तो फिर प्राइसेस जो है नीचे 20.24 को टेस्ट एटलीस्ट फिर यहाँ पे कर सकते हैं। और अगर यहाँ पे प्राइस आती है तो एक डिसेंडिंग triangle बनने के चांसेस ज़्यादा बन जाएंगे, तो हमें उसके लिए वेट यहाँ पे करना होगा। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों binance कॉइन, जो कि फाइनली अपना रेजिस्टेंस ब्रेक कर गया, जो कि आप इस पॉइंट पे यहाँ पे चीज़ों को देख सकते हो। एंड करंटली अभी ट्रेड हो रहा है लगभग 49 के आसपास। एंड जैसे मैंने आपको शायद लास्ट टाइम भी बताया था कि अगर मार्केट इसको ब्रेक करता है तो एक नए ऑल टाइम हाई के लिए हम लोग यहाँ पे निकल जाएंगे, जो कि ऑलरेडी binance कॉइन यहाँ पे ड्रॉ कर लिया है। तो अभी तक आप बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं। और इसका जो मैंने आपको बताया था कि डब्ल्यू पैटर्न हो सकता है ये वाला, जिसका ब्रेकआउट अगर हमें मिलता है तो लगभग प्राइसेस यहाँ पे 55.8 डॉलर या 56 डॉलर तक ट्रेड कर सकती हैं। तो आप जाके देख सकते हो बीएनबी अगर आपके पोर्टफोलियो में तो कहीं ना कहीं फिलहाल में पोर्टफोलियो ऊपर की तरफ यहाँ पे होगा। नेक्स्ट जो कॉइन की बात करें तो ये है दोस्तों एक्सआरपी।
और XRP में जो हमारा टारगेट था वो तो यहाँ पे हिट हो चुका है। इसके बाद भी XRP ने अच्छा जंप लिया, लेकिन एक शार्प डिक्लाइन मिली है। बहुत सारे लोग मुझसे पूछे थे XRP की क्या कोई न्यूज़ है, तो बेसिकली एक न्यूज़ है कि आज साढ़े सात बजे इंडिया टाइम के अकॉर्डिंग उसको पंप करवाने वाले थे एक डॉलर तक, लेकिन आप खुद देख सकते हो कि जो वादे थे वो निभा नहीं पाए और यहाँ पे मार्केट 43% करेक्शन में आ गया। तो ऑब्वियसली बात है अगर कोई असेट भागती है तो आप ये मत सोचो कि वो और ज़्यादा भागेगी, जैसे डॉगी कॉइन के साथ हुआ, डॉगी पंप हुआ, सब टॉप पे घुसने की कोशिश करते हैं, वो डंप हुआ और फिर वो पंप हुआ। तो थोड़ा सा हमेशा वेट करो, हमेशा चीज़ें नीचे आती हैं, जैसे मैं हमेशा आपको बता रहा हूँ, तो वेट कर सकते हो। अभी अगर आपको XRP में जाना भी तो आप ये चीज़ देखो कि XRP इस लेवल के ऊपर होल्ड करे, जिस तरीके से मार्केट यहाँ पे ऊपर की तरफ गया, ऐसा ना हो कि बस ये शूट शूट खेलने लगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि मार्केट इसके ऊपर होल्ड करे, नहीं तो फिर मार्केट यहाँ पे आके होल्ड जब करता है तो फिर हम लोग बाइंग के लिए सोच सकते हैं आगे के पीछे। फिलहाल में इसके Fundamentals इतना ज़्यादा बेटर साथ नहीं दे रहे अगर हम न्यूज़ वाले Fundamentals की तरफ देखें, लेकिन हाँ अगर आप टेक्निकल देखते हो तो ये एक लेवल है जहाँ पे हमें 0.45 से लेके लगभग लगभग 0.40 के बीच में अगर मार्केट स्टेबल होता है या 42 के आसपास स्टेबल होता है तो हम थोड़ा सा लॉन्ग पोजीशंस के लिए कुछ यहाँ पे सोच सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो ये है दोस्तों नियो, जो स्टिल साइडवेज में कोई ज़्यादा अपडेट नहीं है। हाँ अगर यहाँ पे 25 ब्रेक होता है देन फिर आगे के चांसेस हैं। फिलहाल में ये कि इस बॉक्स के ऊपर है तो बुलिश रहेगा, लेकिन अगर इस बॉक्स के अंदर भी आता है तो थोड़े बियरिश होने के चांसेस यहाँ पे बढ़ जाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो ये है दोस्तों पोल्का डॉट, जो कि अपना सिमेट्रिकल triangle यहाँ पे ब्रेक कर चुका है। एंड uh, जैसे हमने कल भी यहाँ पे जो टारगेट्स उनको नापा था कि अगर ये ऊपर ब्रेक करता है तो लगभग ट्वेंटी डॉलर तक हिट कर सकता है। फिलहाल में इसने नीचे ब्रेक करा तो इसका जो मेजोरिटी टारगेट है वो थर्टीन पॉइंट थ्री डॉलर के आसपास है, बट यहाँ पर ये वाला जो सपोर्ट है इसको थोड़ा सा होल्ड कर सकता है। अगर हम इस सपोर्ट को यहाँ पर भी थोड़ा सा पतला करें तो लगभग लगभग प्राइसेस 14.6 से 14.9 तक अगर आते हैं तो एक बाइंग हम लोग थोड़ा सा देख सकते हैं। अगर ये लेवल यहाँ पे ब्रेक होता है तो फिर मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जो मार्केट है वो आपका टेन डॉलर से ट्वेल्व डॉलर के बीच तक यहाँ पे गिर सकता है पोल्का डॉट का। बाकी अभी थोड़ा सा आप अगर इसको ऐसे भी देखें तो एक बुल फ्लैग ही दिख रहा है, तो वेट करना ही बेटर है। हम अभी से ट्रेड में घुसेंगे तो थोड़ा इशू यहाँ पे हो सकता है। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों BITCOIN कैश, जिसने कि इस वाले लेवल को हिट कर लिया है, लेकिन स्टिल यहाँ पे फिर से रिजेक्शन मिला है, जो कि आ, कह सकते हैं कि हमें जिस लेवल के ऊपर मार्केट चाहिए वो अभी तक नहीं पहुंच पाया, क्योंकि अगर इसके ऊपर मार्केट ट्रेड हो पाता है तो ही हम यहाँ पे फाइव फोर्टी डॉलर के टारगेट को अचीव कर पाएंगे, नहीं तो ये अगर इसके नीचे रहा तो मार्केट कहीं ना कहीं फिर थ्री सेवेंटी टू डॉलर को टेस्ट करने वापस नीचे आएगा। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों बैंड कॉइन, जिसका ब्रेकआउट फाइनली हुआ है, जो मैंने आपको बताया था कि इसका ब्रेकआउट हमें जल्दी देखने को मिल जाएगा। एंड अगर आप देखें तो उसका जो ब्रेकआउट हुआ है लगभग हमारा जो ऑलमोस्ट पहला टारगेट यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। और इसके बाद अगर ये डब्लू पैटर्न जो हम लोग ने पहले भी ड्रॉ करा था ये अगर यहाँ पे सक्सेसफुली बन जा रहा है और ये पंप होता है तो यहाँ से जो प्राइसेस इसके पंप कर सकते हैं।
वो लगभग लगभग 15.7 डॉलर तक यहाँ पे जा सकते हैं। तो बैंड टोकन में आपके पास एक अच्छा खासा मोमेंटम है जहाँ पे कि आप ट्राई कर सकते हो और प्राइसेस अब ऑलरेडी ब्रेक कर गए तो एकदम से मत घुसना, या तो आप यहाँ पे 13.4 डॉलर को ब्रेक होने का वेट करो या फिर प्राइसेस अगर वापस नीचे 10.2 या 10.3 डॉलर तक आते हैं तो फिर वहाँ पे हम लोग बाइंग देख सकते हैं, जिसमें कि स्टॉप स्टिल भी हमारा 8.6 डॉलर के नीचे यहाँ पे रहने वाला है। तो ये थोड़ा सा आपको यहाँ इसमें देखना पड़ेगा। नेक्स्ट दोस्तों कॉइन की बात करें तो यह है दोस्तों हमारा लास्ट कॉइन कार्डानो, और कार्डानो से जो एक्सपेक्टेड था वो नहीं हो पाया। यहाँ पे जो मार्केट था जिस तरीके से वो बेस बना रहा था, पॉसिबिलिटी लग रही थी कि मार्केट एटलीस्ट इसको हिट कर लेगा, बट स्टिल अभी भी ये कह सकते हैं कि मार्केट थोड़ा बुलिश है क्योंकि कहीं ना कहीं मार्केट इस वाइट लाइन को यहाँ पे होल्ड कर रहा है। तो जब तक मार्केट इस वाइट लाइन को होल्ड करता है हमारे लिए मार्केट में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहने वाली है। लेकिन अगर इस वाइट लाइन और ये येलो लाइन के कॉम्बिनेशन के नीचे मार्केट गिरता है, यानी कि इसके नीचे आप मान लो लगभग 0.32800 के, तो फिर मार्केट के लिए इतना हेल्दी रनअप नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करेंगे कि BITCOIN किस डायरेक्शन में जाना यहाँ पे चाहता है। कुछ कॉइन है जो कि डिकपल होकर चल रहे हैं, लेकिन बहुत सारे कॉइन है जो उसके साथ ही यहाँ पे चल रहे हैं। तो बस दोस्तों सारे कॉइन यहाँ पे हो चुके हैं। अब चलते सीधे अपनी न्यूज़ पे। सबसे पहले दोस्तों न्यूज़ आ रही है Elon Musk की तरफ से, और यहाँ पर उन्होंने कहा है कि वो BITCOIN को सपोर्ट करते हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि I am late to the party but I am supporter of bitcoin Elon Musk. ये Elon Musk के शब्द हैं, और अगर आपको नहीं पता कि आपको लग रहा है कि शायद ऐसे ही न्यूज़ आ गई होगी, तो मैं बता दूं कि ये एक पूरा पॉडकास्ट है जो कि इन्होंने दिया था क्लब हाउस के ऊपर। और क्लब हाउस जो एक एक कह सकते हैं कि यहाँ पे चार्ट का जो सोशल मीडिया है वो कहीं ना कहीं सिर्फ इन्विटेशन पे ही वर्क करता है। तो यहाँ पर उनका Elon Musk के साथ था, और इस वीडियो को बेसिकली मैंने टेलीग्राम पर भी डाला है, तो आप जाके देखो, ट्विटर पर भी डाला है, और इसको आप अगर वॉच अगेन करना चाहो तो यहाँ पे देख सकते हो, जिसमें मैंने टाइम बताया था कि 1:30 पे एक्चुअल में उन्होंने ये चीज़ें बोली है। हालांकि मैं प्ले करके नहीं बता रहा, अगर कॉपीराइट वॉपीराइट आ जाए तो फिर इशू रहेगा, बट आप जाके ट्विटर पे चेक करो, टेलीग्राम पे चेक करो, मैंने दोनों जगह इसको डाला है। बट कहीं ना कहीं जो Elon Musk है वो I think कुछ तो बड़ी चीज़ यहाँ पे सोची जा रही है, क्योंकि ऐसा एकदम से मतलब अलग ही आ, हो गया कि पहले डॉगी कॉइन और अब BITCOIN. हो सकता है कि धीरे धीरे चीज़ें समझ आ रही हो तो शायद एक्सेप्टेंस बढ़ रहा हो, और हमने देखा कि पिछले साल से किस तरीके से इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो है वो मार्केट के अंदर आए, बट फिर भी <clears throat> देखते हैं कि क्या चीज़ यहाँ पे बन पाती है। अगली दोस्तों पे खबर आ रही है एनएफएल प्लेयर की तरफ से, जो कि मेरे सेलिब्रिटी, और उन्होंने यहाँ पे BITCOIN को ऐड कर लिया है अपने हैशटैग के अंदर। पहले आप सभी को पता होगा Elon Musk ने करा BITCOIN को अपने हैशटैग के अंदर, फिर उसके बाद इंडिया के स्विगी ने भी ऐड करा, अभी भी शायद होगा अगर आप स्विगी के अकाउंट पे जाके देखते हो। और उसके बाद यहाँ पे फिर बहुत सारे लोगों ने और ऐड करा, और अब यहाँ पे रशियन और ने भी अपने यहाँ पे हैशटैग के अंदर ऐड कर लिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि रस ने यहाँ पे ऐड कर रखा है, जॉब विलन ने ऐड कर रखा है, मिस्टर बीस्ट ने यहाँ पे कर रखा है ऐड, और फिलहाल में मतलब ये लिस्ट अब धीरे धीरे लंबी होती जा रही है। एंड इंडिया से बोलो तो स्विगी ने भी इसको ऐड कर दिया है, तो आपको अगर कोई खाना वाना मंगाना हो तो आप BITCOIN पे कर सकते हो। स्विगी शायद ये सोचने में लगा होगा, बट ये अच्छी बात है कि बड़े बड़े प्लेयर्स कहीं ना कहीं BITCOIN को शिल करने में लगे हैं, और इसकी शिलिंग कहीं ना कहीं काम आ सकती है।
लेकिन आप खुद देख लो कि इतना शेल करने के बाद भी BITCOIN का प्राइस बढ़ नहीं रहा है, वो कहीं ना कहीं वहाँ पे स्टेबल बना हुआ है। अगली दोस्तों यहाँ पे जो खबर आ रही है दोस्तों वो आ रही है यूबीएस की तरफ से। आप सभी को पता होगा बहुत बड़ा बैंक है, I think ये स्विट्जरलैंड के ही है, हाँ स्विट्जरलैंड का सबसे बड़ा लार्जेस्ट बैंक है। और इनका कहना है कि जो BITCOIN है उसकी जो फिक्स सप्लाई है उसके कारण उसकी वैल्यू यहाँ पे कोलैप्स हो सकती है। कोलैप्स मतलब खत्म हो सकती है एक तरीके से आप मान लो, क्योंकि इनका यही कहना है कि जो फंडामेंटल फ्लो है क्रिप्टो के अंदर वो यही है कि आप उसको स्पेंड नहीं कर सकते, स्टोर ऑफ वैल्यू भले आप उसको देख सकते हो पर उसकी जो सप्लाई और डिमांड की जो मेंटेनेंस होना चाहिए वो यहाँ पे नहीं है, और कहीं ना कहीं ये चीज़ उसको एक तरीके से कोलैप्स यहाँ पे कर सकती है। बट I don't think कि ऐसा कुछ हो सकता है, क्योंकि अगर आप रोलेक्स की घड़ियाँ भी देखो तो वो भी यहाँ पे लिमिटेड होती हैं, अगर ऐसे ही होता तो वो भी कब से कोलैप्स यहाँ पे कर जाती। लेकिन यस, ये चीज़ें तो हैं कि बैंकिंग सेक्टर को कहीं ना कहीं खतरा तो है क्रिप्टो से, चाहे वो उसके साथ काम करने को रेडी हो जाए या बीच बीच में ऐसी थोड़ी सी नेगेटिव न्यूज़ेस चलती यहाँ पे रहती हैं। बाकी आज के बजट से, आज इंडिया का मतलब अगर बजट की बात करें तो उसमें कोई इतना खास चीज़ नहीं थी क्रिप्टो के लिए, बट हाँ इंडिया में कहीं ना कहीं डिजिटल पेमेंट को पुश करने के लिए कुछ ना कुछ पेमेंट रिलीज़ करा गया है। तो वही चीज़ मैंने आपको पहले भी बताई थी उस टाइम कि आपको इतना डरने वाली बात नहीं है। और डॉलर के जो रेट्स गिरे थे वो वापस नॉर्मल हो चुके हैं, तो आप यहाँ पर आराम से देख सकते हो। तो आपने अगर डिप में बाई करा था तो आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन। अगली दोस्तों पे खबर आ रही है Visa की तरफ से, बड़े बड़े नाम हमारे आज की न्यूज़ में शामिल हैं। तो Visa के जो सीईओ दोस्तों वो यहाँ पे पेमेंट, आप पेमेंट जाइंट ही Visa भी, पेपाल हो गया, Visa हो गया, मास्टर कार्ड हो गया, एंड Visa सबसे बड़ा है एज कंपेयर अगर हम मास्टर कार्ड के उसमें देखें तो यहाँ पे कहीं ना कहीं वो लोग प्लान कर रहे हैं कि वो क्रिप्टो ट्रेडिंग को अपने उसमें इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, यानी कि क्रिप्टो के से आप परचेसिंग कर सकते हो या फिर सारी चीज़ें कर सकते हो। और इन्होंने यहाँ पे कहा कि ऐसा कोई भी रीज़न नहीं है कि हम क्रिप्टो को ऐड ना करें, क्योंकि क्रिप्टो को ऐसा रिकॉग्नाइज करा जा रहा है मीडियम ऑफ एक्सचेंज। ये एक अच्छी बात मुझे लगी कि मीडियम ऑफ एक्सचेंज को प्रमोट अगर हम लोग इस तरीके से करें तो कहीं ना कहीं क्रिप्टो के जो पिछले वर्ड्स लगते हैं कि कहीं ना कहीं किसी को दबाएगा या कुछ करेगा, वो बेटर यहाँ पे हो सकते हैं। तो इन्होंने जो इसके सीईओ हैं अल्फ्रेड कैली, उन्होंने यहाँ पे बताया कि हमारे फर्म के प्लान्स हैं जहाँ पे कि cryptocurrency को उनके नेटवर्क के अंदर ऐड करा जा सकता है। एंड यहाँ पे उनके 70 मिलियन मर्चेंट, आप सभी को याद होगा कि पेपाल के कुछ 130 के आसपास थे, 130 मिलियन, इनके 70 मिलियन मर्चेंट्स हैं जो कि Visa को एक्सेप्ट करते हैं। तो ये और अच्छी बात है, अगर Visa इस चीज़ को इंट्रोड्यूस कर देता है तो कहीं ना कहीं और ज़्यादा लोगों तक क्रिप्टो का एक्सेस यहाँ पे पहुँच जाएगा। आज की दोस्तों जो आखिरी खबर आ रही है दोस्तों आ रही है फिडेलिटी की तरफ से। एंड फिडेलिटी दोस्तों यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है इस बारे में कि जो BITCOIN के रेगुलेशन है वो बाइडन के एडमिनिस्ट्रेटर के अंदर यहाँ पे आ जाएंगे। एंड मैक्स पॉसिबल है कि आ जाए, क्योंकि जिस तरीके से उनका रवैया रहा है, उनकी जो फाइनेंस मिनिस्टर थी उनका, तो हमने उनकी कहीं ना कहीं क्लिप देखी है कि वो BITCOIN के और इनकी फ़ैन नहीं है, कहीं ना कहीं उसको टेररिज्म से इंक्लूड कराया जाता है। तो उनका कहीं ना कहीं ज़्यादा स्टैंड इसी चीज़ पर रहेगा कि इसको कहीं ना कहीं रेगुलेट करा जाए और कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के कंट्रोल के अंदर चीज़ों को यहाँ पे लाया जाए। वहीं पे अगर बात करें तो यहाँ पे इंस्टीट्यूशन की जो डिमांड है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। तो फिडेलिटी ने खुद बताया है कि हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि जो इंस्टीट्यूशन की डिमांड है BITCOIN के लिए वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। तो कहीं ना फिडेलिटी इस फील्ड में भी यहाँ पे थोड़ा बहुत काम कर सकती है। और फेडेलिटी के पास भी एक बहुत बड़ा मार्केट शेयर है, यानी कि ब्लैक रॉक के बाद अगर हम देखें तो फेडेलिटी आई थिंक उनके पास सबसे बड़ा कैपिटल यहाँ पर है। तो अगर फेडेलिटी भी इस तरीके से ढंग से काम करती है, मार्केट के अंदर और ज़्यादा चीज़ों को एक्सपांड करती है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे और ज़्यादा डिमांड अगर क्रिएट होगी तो प्राइसेस में तो फिर आपको अंतर देखने को मिल ही जाएगा। सो I hope दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगी। दोस्तों को वीडियो अगर पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो डिसलाइक करिएगा। चैनल पे दोस्तों फर्स्ट टाइम आए तो दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। साइड में देखिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक करें ताकि आप मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे पा सकें। तो मिलता है आपसे अगले कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a great day and bye bye.